बिसमिल्ला रह्मानी रहीम, सलामु अलेकुम दोस्तों, इसले लेक्चर में हमने टाइप्स औफ डेटर ट्रांस्मिशन के टॉपिक का आपस किया था, जिसके अंदर हमने सीरियल और पैरलल ट्रांस्मिशन की डिफरेंसिस की डिटेल्स देखी थी, आज के लेक्चर में हम सी एस्ट्रांस्मिशन, उसकी वर्किंग प्रिस्पल की डिटेल्स रेखेंगे, तो डिफरेंस, आएए अपने लेक्चर का आवास करते हैं, एस्ट्रांस्मिशन, दोस्तों, जैसे के नाम से जाहिर हो रहा है, कि एस्ट्रांस मीन्स नौट सिंक्रोनाइज, यानि ऐसी दो डि एस्ट्रांस्मिशन के थूँ, जैसे के हम सब जानते हैं, कि माइक्रो पोसेसर की स्पीट बहुत फास्ट होती है, जबके इंपुट आउपुट डिवाइसे, जैसे के माउस, कीबोड, प्रिंटर वगारे की स्पीट बहुत स्लो होती है, तो ऐसे में, अगर हम कीबोड से क कोई डिटा माइक्रो पोसेसर को बेज रहे हैं, तो माइक्रो पोसेसर की स्पीट तो फास्ट है, तो तेजी से डिटा को एकस्ट करना चाता है, जबके कीबोड उसको बहुत आहिस्ता आहिस्ता डिटा सेंड कर रहा है, तो माइक्रो पोसेसर इस तरहां बेश्टर वक्त आ प्रिंटर स्लोग तो माइक्रोपोसेसर तो तेजी से डेटा भीशता रहेगा लेकिन प्रिंटर के अंदर के पैबलेटी ही नहीं है कि वो इतने सारे डेटा को एक साथ एक्सेप्ट करें तो इस तरह बहुत सा डेटा लॉंस्ट हो जाएगा तो इसे लिए जरूरत पढ़ी एक ऐसी ट्रांस्मिशन की क्योंकि माइक्रोपोसेसर को बता सके यानि सेंडर को बता सके कि उसे कितिनी तादाद में डेटा एक वक्त में सेंड करना है डिसीवर को जिसको डिसीवर यानि प्रिंटर बाअसानी रिसीव कर सकता है तो इसके लि ही नहीं है तब भी वो आपस में बगर आइडल रहे और डेटा को लॉस किये बिना ट्रांस्मिशन कर सकती है यह देखिए अ टाइप ऑफ कॉमिनिकेशन टेट सेंट डेटा यूजिंग लो कंट्रोल राधर देन अ Yeah, nda डेटा क्लॉक का इस्ताम आ जाता बलके डेटा के फ्लो को कंट्रोल करके कितना डेटा एक वक्त में और कितनी एक कैडि और संट से सैंटरा की ट्रांस्मिशन Conference केक डिखने में इकangen कितने एक क्याल गाल इसमें एक में था एक वक्त स्किंटीन को दिंा इसमें एक वगैं डिट संसे क्योगा सुदान इन पेलिख कपं़र सब्सक्राइप क्यों इन दिस्हुडिक हएं ये पूरा word एक साथ नहीं जाएगा बलके TAT तीनो एट एट बिट्स के हैं तो पहले C जाएगा जोके एट बिट का है देन A जोके एट बिट का है और फिर T और वो भी एट बिट का है यानि एक वक्त में receiver के पास one byte of data पहुँचेगा दोस्तो इसमें data के साथ साथ उसमें कुछ और bits भी add की जाती है जोके receiver के लिए बहुत helpful होती है तो है start और stop bit दोस्तो इसके start में एक bit लगा दी जाती है जोके receiver को बताती है कि अब आपका data आना शुरू हो रहा है और जब पूरा data यानि एक bits का पूरा data receiver तक पहुँच जाता है तो एक stop bit end में लगा दी जाती है जोके receiver को बताती है कि अब आपका data मुकमल हो गया है इस तरह receiver को पता लगता रहता है कि कब data आ रहा है और कब stop हो गया है जिससे receiver को बहुत help मिलती है तो dear friends यह देखिए in asynchronous transmission each character is surrounded by start and stop signal that's why it is called start and stop transmission means यह है sender और यह है receiver तो इसमें एक वक्त में एक character जोके 8 bit का है वो जाएगा और उसको बंद किया हुआ होगा 2 bits में जो पहली bit होगी वो कहलाएगी start bit then character होगा और जो आखरी bit होगी होगी stop bit और इन start और stop bits की वज़ा से इसको start and stop transmission का नाम भी दिया जाता है so dear friends a start bit is sending before the data a start bit is sent before sending the data and the start bit has a value 0 that is called space state दोस्तों जैसे मैं आपको बताया कि start bit सबसे पहले receiver को बिली दी जाती है before sending the data जोकि receiver को बताती है कि your data is about to come और उस start bit की value होती है 0 जिसको computer की जबान में space state का नाम दिया जाता है जब पूरा data receiver तक पहुँच जाता है तो end में एक और bit add की जाती है जो के stop bit कहलाती है और उस stop bit की value होती है 1 और computer की जबान में उसे mark state कहा जाता है so dear friends the value of stop bit is 1 and it is called mark state दोस्तो एस synchronous transmission में data units के दर्मियान gaps होते है जानि एले एक character send होता है फिर थोड़ा सा gap होता है फिर दूसरा character और इस तरीकी से तमाम characters यानि जितना भी data आप भीजना चाहते हैं उनके दर्मियान gaps मौजूर होते है for example दोस्तो इस पूरे procedure को थोड़ा सा revise करते हैं यह है sender और यह है receiver और इन दोनों के दर्मियान आप send करना चाहते हैं word cat जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें character by character यानि 88 bits की शकल में data send होगा तो पहले c की 8 bits send होगी लेकिन c को भेजने से पहले हम receiver को भेजेंगे एक start bit जो के है 0 यह start bit receiver को बताएगी के अब आपको data यानि c मिलने वाला है आप इसके लिए तयार हो जाएं और जब यह पूरा character यानि यह पूरी 8 bits receiver तक होगी तो हम send करेंगे एक और signal जो कहा है stop signal जिसकी value है 1 कि 1 receiver को बताएगा कि अब आपको एक पूरा character जो के 8 bits पर मुश्टमिल है आपको मिल चुका है इस तरह receiver को भी पता लग जाएगा कि उसके पास एक पूरा character उसके पास आप चुका है लेकिन अब फॉरल अगला character send नहीं होगा बलके पहले थोड़ा ग्यार आएगा means sender और receiver थोड़ी दिर idle रहेंगे यानि कोई data transmit नहीं होगा और थोड़ी दिर idle रहने के बाद अगला character transmit होगा दोस्तों फ्रेंट्स यह देखिए in asynchronous transmission the line that is idle is identified by a value of 1 so this value indicates that no data is currently being sent यानि आप देख सकते हैं जब 1 आएगा तो यह 1 यह represent करेगा कि अभी transmission कुछ देर के लिए idle रहेगी यानि कोई data transmit नहीं होगा थोड़ी देर के लिए and when the line is switches from the value 1 to a 0 the receiver is alerted that a data character is about to come down यानि जैसे कि आप देख सकते हैं कि जब यह 1 0 की तरफ switch होगा यानि जब 1 के बाद हमें 0 नजर आएगा तो यह 0 यह represent करेगा कि अब receiver को alert हो जाना चाहिए कि उसके पास अगला character आने वाला है और दोस्तो इस तरह इसमें data के flow को control किया जाता है by the start and the stop bit दोस्तो यह थी asynchronous transmission की working आईए इसके advantages और disadvantages की details देखने हैं दोस्तो क्योंकि इसमें clock use नहीं होती और याद रखिएगा जहां भी clock use होगी वह local storage required होता है और synchronization और क्योंकि इसमें कोई local storage required नहीं है क्योंकि कोई clock use नहीं हो रही जिसके वज़ा से यह दूसरी transmissions की निजबर inexpensive होता है यानि कम कीमत का होता है और इसको ज़्यादा तर computers में data को transfer करने के लिए इस्तमाल किया जाता है तेकिन इसका एक disadvantage भी है it is relatively slow क्योंकि इसमें हर एक character को one by one send किया जाता है यानि हर एक character को एक एक करके send किया जाता है और हर character के बात gap भी दिया जाता है जिसकी वज़ा से इसके जरीए जो data transfer होता है वो निजबतन आइस्ता speed का होता है तो दोस्तों यह थी asynchronous transmission उसकी details उसकी working और उसका format और उसके advantages और disadvantages अगली lecture में हम synchronous transmission की details देखेंगे टेखेंगे